आसानी से कटिंग से लगने वाले कुछ पौधे आज की वीडियो में मैं आपके साथ वो SHARE करने वाली हूँ, जिसे लगा के आप बहुत आसानी से बहुत सारे पौधे तैयार कर सकते हैं। काफ़ी फ्रेंड्स की रिक्वेस्ट आती है मेरे पास कि उनसे कटिंग लगती नहीं है, तो आज मैं वही पौधे SHARE करूँगी कि उन पौधों के बारे में बताऊँगी जिसकी कटिंग बहुत आसानी से लग जाती है, यानी कुछ भी नहीं करना होता है, कटिंग लगाना है और छोड़ देना है। जो मिनिमम प्रिकॉशन रखना है वो मैं आपके आपके साथ साथ ही साथ SHARE करती जाऊंगी, जिससे कि आपके लिए कटिंग लगाना आसान हो जाए। तो चलिए देखते हैं कौन-कौन से पौधे हैं जिनकी कटिंग हम बड़े ही आसानी से लगा सकते हैं। इनमें से फ्रेंड्स सबसे पहला जो पौधा आता है वो है अडेनियम। अडेनियम की कटिंग बहुत ही इजीली लग जाती है। ये पौधा सीड से ग्रो होता है, लेकिन कटिंग भी इसकी बहुत आसानी से लग जाती है। जब हम इस पौधे की अनइवन ब्रांचेस कट करते हैं तो उन ब्रांचेस को आप फेंकें नहीं और उसे आप लगा दीजिए सिर्फ और सिर्फ रेत में। और पानी का ध्यान रखिए, आपको रेत में लगा के किसी बड़े गमले में छोड़ दीजिए। पानी जब आप किसी बड़े गमले में देंगे उसी से ही वो रेत जो है वो पानी एब्जॉर्ब कर लेगा और उसके लिए वो सफिशियंट होगा। तो आपको मैं दिखाऊं कुछ पौधे जो कि मैंने खुद कटिंग से लगाए हैं। वैसे तो मैं पाए जैसे कटिंग से लगा लेती हूँ, जैसे कि आप देख सकते हैं एक कटिंग मैंने इसमें डाल दिया था और ये लग चुका है। इसके बाद एक और कटिंग जो कि आप यहाँ पे देखेंगे, मैंने गलती से एक स्टैम्प टूट गई थी जो कि मैंने यहाँ पे डाल दिया और ये भी लग गई है। आसानी से कटिंग से लगने वाला पौधा है अडेनियम का। बस पानी का ध्यान रखना पड़ता है कि ओवर वाटरिंग नहीं हो, अदरवाइज़ पौधा गल जाता है लगने से पहले ही। जैसे कि हम सभी को पता है अडेनियम पानी की रिक्वायरमेंट बहुत कम रखता है, तो अडेनियम की कटिंग बहुत आसानी से लग जाता है। आप लगा के देखिए, आपको 100% रिजल्ट इसका मिलेगा। इसके बाद अगला जो पौधा है फ्रेंड्स वो है यूफोरबिया का। यूफोरबिया के पौधे की भी कटिंग फ्रेंड्स बहुत जल्दी लगती है। ये कांटेदार पौधा होता है जो कि बहुत आसानी से लग जाता है। इसकी कैसी भी कटिंग लगा लीजिए, छोटी बड़ी मोटी पतली सब लग जाती है। बस इस पर भी ध्यान आपको वही देना है कि इस पर पानी ज़्यादा नहीं होना चाहिए। कैक्टस कम पानी की रिक्वायरमेंट रखता है, इसीलिए चाहे पौधा हो चाहे कटिंग लगा रहे हो, बस पानी आपको कम देना है। और अच्छे रिजल्ट के लिए आप इसे रेत में लगाएं या सिंपल गार्डन में सॉइल में लगाएं। कोई कोकोपीट का यूज़ आपको नहीं करना है कटिंग लगाने के लिए। तो आपका यूफोरबिया की भी कटिंग बड़े ही आराम से लग जाएगी। इसके बाद अगला जो पौधा है वो है फ्रेंड्स देसी गुलाब। गुलाब के पौधे कटिंग से बहुत आसानी से लगते हैं, लेकिन अगर आपके पास हाइब्रिड वाले हैं और उसकी कटिंग आप नहीं लगा पाते हैं तो आप कोशिश करिए देसी गुलाब लगाने का। देसी गुलाब बहुत आसानी से लग जाता है। मेरे तो जितनी बार बंदर ख़राब करके जाते हैं पौधे को, उतनी बार जितनी स्टैम्प टूटती है मैं सब लगा देती हूँ। और दूसरे गमले में आप देखिए यहाँ पे मैंने लगा रखा है और ग्रोथ देखिए, कोई प्रिकॉशन नहीं, बस मैं स्टैम्प लेती हूँ और बस मिट्टी में डाल देती हूँ, उसी से पौधा ही ये ग्रो हो जाता है। तो देसी गुलाब बहुत आसानी से कटिंग से लग जाता है। इसके बाद अगला जो पौधा है वो है friends Mexican petunia. Mexican petunia की कटिंग भी बहुत आसानी से लगती है। कोई रेयर ही ऐसा होता है कि मैक्सिकन पिटूनिया की कटिंग फेल हो जाए।
अदरवाइज़ इसकी कटिंग तो कैसी भी लीजिए और मिट्टी में कैसी भी मिट्टी में डाल दीजिए, ये पौधा आसानी से लग जाता है। वैसे पौधा सीड से भी ग्रो हो जाता है। इसके बाद फ्रेंड्स कोलियस के पौधे जो कि बहुत आसानी से कटिंग से लगते हैं। इसकी तो मैं ऐसे टिप वाली कटिंग भी अगर ले के मिट्टी में डाल देती हूँ, ऐसे टिप की कटिंग इतनी सी भी तोड़ के अगर मिट्टी में मैं ऐसे ही डाल देती हूँ, उसी से ये पौधा बहुत बार लग जाता है। इतना आसानी से ये पौधा ग्रो होता है। तो इस पौधे को भी आप ज़रूर लगाएँ जो कि आसानी से कटिंग से लगने वाला पौधा है। इसके बाद अगला जो पौधा है वो है फ्रेंड्स जेड का। जेड का पौधा भी बहुत आसानी से कटिंग से लगता है। बिना देख रेख बिना कोई प्रिकॉशन इसकी छोटी छोटी कटिंग लीजिए और ऐसी भी मिट्टी में लगा दीजिए, पौधा कटिंग से लग जाता है। इसके बाद अगला जो पौधा है फ्रेंड्स वो है चंपा का। चंपा का पौधा भी कटिंग से बहुत आसानी से लगता है। कोई भी चंपा की वेराइटी आप ले लीजिए, उसे आप कटिंग से लगाएँ, बहुत जल्दी उसकी कटिंग लग जाती है। फिर फ्रेंड्स बोगनविला के पौधे को भी आप कटिंग से बहुत आसानी से लगा सकते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं, ये है बोगनविला का पौधा जो कि ऑरेंज बोगनविला है। इसकी मैंने कटिंग प्रूनिंग करी और कुछ पौधे मैंने कटिंग से लगाए थे। जैसे कि आप वहाँ पे देख सकते हैं, एक पॉली बैग में मैंने लगा रखा है, उसमें भी न्यू ग्रोथ आ चुकी है। यहाँ पे देख सकते हैं, एक मोटी मोटी स्टैम्प मैंने लगाई है काफ़ी सारी, उसमें एक में काफ़ी अच्छी ग्रोथ नज़र आने लगी है। तो बोगनविला की भी कटिंग बहुत आसानी से लगती है। बस ध्यान आपको रखना है कि इसकी हरी कटिंग नहीं लेनी है, यानी हरी स्टैम्प नहीं लेनी है। जैसे ये जो हरा हिस्सा है ये नहीं लेना है, लेकिन ये जो ब्राउन कलर का हिस्सा है ये बहुत जल्दी कटिंग से ग्रो हो जाती है। अगर पतली कटिंग नहीं ग्रो होती है तो आप थोड़ी मोटी कटिंग लीजिए, वो हंड्रेड परसेंट कटिंग से ग्रो हो जाएगी। इसके बाद फ्रेंड्स आसानी से कटिंग से ग्रो होने वाला पौधा है डेविल बैकबोन का। डेविल बैकबोन बहुत जल्दी और बहुत आसानी से कटिंग से ग्रो होता है। ये पौधा पानी की रिक्वायरमेंट कम रखता है, इसीलिए कटिंग हो या पौधा हो पानी कम दीजिए और आसानी से इस पौधे को आप कटिंग से ग्रो कर सकते हैं। अगला पौधा है फ्रेंड्स बेबी टीयर्स का। बेबी टीयर्स के पौधे कटिंग से बहुत आसानी से लगते हैं। यहाँ तक कि इसकी कटिंग कहीं से एक स्टैम्प टूट के मिट्टी के संपर्क में आ भी जाता है, गिर भी जाता है, तो वहाँ पे भी पौधे तैयार हो जाते हैं। जैसे कि आपको मैं दो तीन पौधे दिखाऊँगी, यहाँ पे देख सकते हैं ये एक छोटा सा स्टैम्प टूट के इसमें गिर गया था। यहाँ पे भी देखिए इसमें भी एक छोटा सा स्टैम्प टूट के गिर गया था और पौधा ग्रो हो चुका है। तो इसे कटिंग से लगाने की भी ज़रूरत नहीं पड़ती है, गिर के अगर मिट्टी के संपर्क में रह जाता है तो ये पौधा ग्रो हो जाता है। अगला आसानी से ग्रो होने वाला जो पौधा है वो है फ्रेंड्स पर्सलेन का। पर्सलेन के पौधे गर्मी से लेके पूरी गर्मी, पूरी बरसात बहुत अच्छी फ्लावरिंग करता है। और ये पौधा फ्रेंड्स कटिंग से इतनी आसानी से लगता है कि अगर कटिंग करके आप एक दिन दो दिन छोड़ देंगे और उसके बाद इसकी कटिंग ग्रो करेंगे तो भी ये इसकी कटिंग लग जाती है, इतनी आसानी से इसकी कटिंग लगती है। एक या दो दिन में ही इसमें रूटिंग आपको दिखने लग जाएगी। इसी तरीके से फास्ट ग्रो होने के लिए फ्रेंड्स आप ये वाला मॉस रोज़ की भी कटिंग लगा सकते हैं। मॉस रोज़ की कटिंग भी बहुत जल्दी लगती है, एक दो दिन में ही आपको इसकी रूटिंग नज़र आ जाएगी और बहुत अच्छी इसकी में भी आपको ग्रोथ नज़र आएगी। ढेरों कटिंग आप लगा के ढेर सारे पौधे तैयार कर सकते हैं।
अगला जो पौधा है वो है friends pencil cactus. Pencil cactus की भी कटिंग बहुत आसानी से लगती है। ये कैक्टस वैरायटी का पौधा, इसमें कांटे नहीं होते हैं, लेकिन कटिंग इसकी कैक्टस की तरह ही हमें लगानी पड़ती है, यानी कम से कम पानी में इसे ग्रो करना पड़ता है। ज़्यादा पानी से इसकी स्टैम गल जाती है और कम पानी में बहुत अच्छी ग्रोथ होती है। इसे इंडोर आउटडोर दोनों जगह आप ग्रो कर सकते हैं और कटिंग से बहुत आसानी से इसकी कर, इस पौधे को तैयार कर सकते हैं आप। इसके बाद फ्रेंड्स अगला जो पौधा है वो है फ्रेंड्स गुलदाउदी का। आने वाला है विंटर सीजन, जिसमें गुलदाउदी के पौधे बहुत अच्छी फ्लावरिंग करने वाले हैं और अगर आपने लास्ट ईयर के पौधे बचा के रखे हैं तो इसकी कटिंग ज़रूर लगा लें, क्योंकि गुलदाउदी के पौधे इस टाइम कटिंग से बहुत आसानी से लगते हैं बिना प्रिकॉशन के। बस टिप की कटिंग लेनी है और मिट्टी में गाड़ देनी है। कैसी भी मिट्टी लीजिए, उसमें थोड़ा सा फंजीसाइड पाउडर ज़रूर ऐड करिए या फिर स्टैम में लगा लीजिए या मिट्टी में डाल दीजिए और आपका पौधा आसानी से कटिंग से लग जाएगा। आप देख सकते हैं मैंने बहुत सारे पौधे तैयार कर लिए हैं। दस पौधे अगर कटिंग से आप लगाएंगे तो उसमें गारंटी है कि आठ पौधे लगेंगे ही। तो गुलदाउदी के पौधे भी कटिंग से बहुत जल्दी और बहुत आसानी से लग जाते हैं। इसके बाद अगला जो पौधा है फ्रेंड्स वो है कुलांचू का। कुलांचू में दो तरह के पौधे आते हैं, हाइब्रिड और देसी। हाइब्रिड वाले फिर भी थोड़ी देखरेख करनी पड़ती है, लेकिन जो ये देसी वाली वैरायटी है इसमें कोई देखरेख नहीं करनी पड़ती है और कटिंग इसकी बहुत आसानी से लग जाती है। इस पौधे को आप धूप छाँव कहीं पे भी रख सकते हैं और कटिंग से बहुत आसानी से बहुत सारा बना सकते हैं। ये एक सकुलेंट प्लांट है, इसीलिए ओवर वाटरिंग सिर्फ आपको नहीं करना है। इसके अलावा इस पौधे को आप बहुत आसानी से ग्रो कर सकते हैं। होने को तो बहुत सारे पौधे हैं जिन्हें कि हम कटिंग से बहुत आसानी से ग्रो कर सकते हैं, जैसे कि है स्वीट पोटैटो वाइन, इसकी भी कटिंग आसानी से फेल नहीं होती है, आसानी से लग जाती है। इसके बाद है पर्पल हार्ट का पौधा, जिसकी भी कटिंग बहुत आसानी से लग जाती है, आसानी से मरता नहीं है पौधा, मिट्टी के संपर्क में आते ही ग्रो हो जाता है। फिर आप लगा सकते हैं बॉलीवियन ज्यू का पौधा, ये भी बहुत आसानी से कटिंग से लग जाता है। जहाँ पे भी इसकी कटिंग आप करके मिट्टी में डालेंगे वहीं ग्रोथ पकड़ लेता है ये पौधा। इसके बाद फ्रेंड्स अगला जो पौधा है वो है टैंगल हार्ट। टैंगल हार्ट की भी कटिंग बहुत आसानी से लग जाती है, कहीं पे भी मिट्टी के संपर्क में आते ही ये पौधा अपने आप को फैला लेता है। फिर इसके बाद अगला जो पौधा है वो है friends basket plant. Basket plant में ऑलरेडी इतनी जड़ें बनी हुई होती है कि कहीं पे भी इसके पौधे को आप मिट्टी के संपर्क में रखिए और ये पौधा डेवलप कर जाता है। इसके बाद फ्रेंड्स अगला जो पौधा है वो है फ्रेंड्स टर्टल वाइन। आप देखेंगे कितने सारे पौधे यहाँ पे मेरे निकल आए हैं। गमले में दो तीन स्टैम्प टूट के गिरी होगी, किसी वक्त गिरा होगा ये पौधा, और आप देख सकते हैं कितने सारे पौधे इसके तैयार हो गए। तो काफ़ी सारे पौधे हैं जो कि बहुत आसानी से ग्रो हो जाते हैं, इवन मिट्टी के संपर्क में आते ही ग्रो हो जाते हैं। बहुत बार तो लगाने की भी ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो इन पौधों के साथ गार्डनिंग करिए जिससे कि ज़्यादा मेहनत ना करना पड़े और कम से कम मेहनत में बहुत सारे पौधे बन सके, कटिंग हम आसानी से लगा सकें, जिससे कि हमारे पास बहुत सारे पौधे बन सके। अगर आपसे कटिंग नहीं लगती है तो इन पौधों की कटिंग से आप कटिंग लगाना शुरू करिए तो आपको एक एक्सपीरियंस हो जाएगा और आप बहुत आसानी से और अदर पौधे की भी कटिंग ग्रो कर सकेंगे। तो मौसम अभी एकदम सुइटेबल चल रहा है कटिंग लगाने के लिए, तो जल्दी से ढेर सारे पौधे की कटिंग लगा लीजिए जिससे कि आप बहुत सारे पौधे फ्री में तैयार कर सकें। तो फ्रेंड्स ये था आज का वीडियो, आई होप आपको पसंद आया हो। पसंद आए तो फ्रेंड्स एक लाइक ज़रूर करिए और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए फ्रेंड्स देन प्लीज़ प्लीज़ इसे सब्सक्राइब भी करें, साथ में बेल बटन भी दबाएं जिससे कि आगे मैं जो भी वीडियो डालूँ उसका नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचे। तो फ्रेंड्स मिलते हैं अगले किसी वीडियो में नई किसी इंटरेस्टिंग सी जानकारी के साथ। Okay then bye.